DUNKI के लिए मुंबई में बनाया मिनी पंजाब, लगा मोहल्ले से लेकर बाजार तक का सेटअप। पंजाब में शाहरुख खान क्यों नहीं की शूटिंग? चार साल के अंतराल के बाद इसी साल जनवरी में SRK की पठान रिलीज हुई। इसने बॉक्स ऑफिस पर रिकॉर्ड्स की झड़ी लगा दी। सितंबर में शाहरुख खान की जवान आई तो इस फिल्म ने पठान के ही रिकॉर्ड्स ध्वस्त कर दिए। अब उनकी तीसरी फिल्म DUNKI का इंतजार हो रहा है। इन दिनों बॉक्स ऑफिस पर धमाल मचाने वाले बॉलीवुड सुपरस्टार शाहरुख खान की एक और फिल्म आने वाली है। पिछली दो फिल्मों में उन्होंने लगातार एक हज़ार करोड़ से ज़्यादा की कमाई की है। ये उन लोगों के लिए करारा जवाब जा रहा है जो सवाल उठा रहे थे कि क्या किंग खान का करियर खत्म हो गया है। रिपोर्ट्स के मुताबिक शाहरुख खान की DUNKI की कहानी पंजाब की है, लेकिन इस फिल्म की शूटिंग मुंबई में हुई। पंजाब का पूरा सेट मुंबई में बनाया गया था। पंजाब के गांव वाले जितने भी सीन थे सब मुंबई की फिल्म सिटी में शूट किए गए। इस फिल्म के लिए फिल्म सिटी में एक गांव का सेट बनाया गया और गांव से जुड़े सीन्स में रियलिटी लाने के लिए गांव जैसे घर, मोहल्ले, बाजार बनाए गए। फिल्म के कुछ सीन शोलापुर में भी शूट किए गए हैं। किंग खान की फिल्म DUNKI को पंजाब में उन्हीं की वजह से शूट नहीं की गई। दरअसल DUNKI को शूट करने का पूरा शेड्यूल पचहत्तर दिनों का था। शाहरुख खान का शेड्यूल इन दिनों काफ़ी बिजी चल रहा है। उनके पास इतना समय नहीं था शूटिंग के लिए वे बार बार पंजाब जा सकें। DUNKI के साथ जवान की भी शूटिंग चल रही थी, इसलिए मुंबई से बाहर जाना उनके लिए इतना आसान नहीं था। इसलिए फिल्म की शूटिंग रियल लोकेशन पर नहीं की गई। DUNKI की शूटिंग पंजाब में न होने का एक कारण और था कि कई बार ऐसा होता है जब शाहरुख और सलमान जैसे एक्टर्स को देखने के लिए सेट्स पर भारी भीड़ जमा हो जाती है। फिल्म के डायरेक्टर राजकुमार हिरानी इसे लेकर किसी तरह का रिस्क नहीं लेना चाहते थे। वे नहीं चाहते थे कि फिल्म की तस्वीरें वायरल हो, इसलिए भी इसकी शूटिंग पंजाब में नहीं की गई।